इस दिशा में रखें बांसुरी, पति पत्नी के रिश्तों में आएगी मिठास। घर में पड़ी हुई चीजें आपकी जिंदगी पर बहुत ही गहरा असर डालती हैं। वास्तुशास्त्र के मुताबिक घर में पैदा होने वाली नकारात्मक और सकारात्मक ऊर्जा आपके रिश्तों को प्रभावित करती है। इस शास्त्र में घर को सजाने के लिए कुछ नियमों का भी वर्णन किया गया है। बांसुरी भगवान श्री कृष्ण को बहुत ही प्रिय है। वास्तु के अनुसार इसे सही दिशा में रखने से आपके वैवाहिक जीवन में खुशियां आ सकती हैं। तो चलिए जानते हैं इससे जुड़े कुछ vastu tips के बारे में। हरे रंग की बांसुरी चुनें। पति पत्नी के रिश्तों में कई बार कड़वाहट पैदा हो जाती है। आपसी समझ न हो पाने के कारण रिश्तों में दरार पड़नी शुरू हो जाती है। ऐसे में आप अपने कमरे में हरे रंग की बांसुरी को अपने कमरे में रखें। इससे आपके रिश्ते में मिठास बढ़ेगी, एक दूसरे के लिए सम्मान भी बढ़ेगा। धन के खुलेंगे रास्ते। यदि आपके घर में धन की कमी रहती है तो आप घर की किसी दीवार के बाहर बांसुरी का जोड़ा लटका दें। घर में पैसों की वृद्धि होने लगेगी और आय के नए रास्ते भी खुलेंगे। भगवान श्री कृष्ण की प्रिय बांसुरी आपके घर में धन की कमी नहीं होने देगी। मोरपंख लगी बांसुरी लगाएं। कई बार आपके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं। इसकी वजह से आपको बहुत सी परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। ऐसे में आप मोरपंख लगी हुई बांसुरी को घर की दीवार पर लगा दें, सारे बिगड़ते काम बनने लगेंगे। बच्चों के कमरे में लगाएं बांसुरी। बच्चे के कमरे में सफेद बांसुरी लगाएं, इससे उनके पढ़ाई में मन लगेगा, पढ़ाई में आ रही समस्याएं भी दूर होंगी। जन्माष्टमी के दिन बजाएं बांसुरी। वास्तुशास्त्र के मुताबिक जन्माष्टमी के दिन श्री कृष्ण का बांसुरी बजाकर सुनाने से घर में सुख समृद्धि आती है। Please subscribe my channel.